हेलो दोस्तों, आपके एंड्रॉयड फ़ोन में भी एक Play Store नाम का एप्लीकेशन होता है और आप इसको यूज़ करते होगे अपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए, ऐप्स को अपडेट करने के लिए या फिर कोई गेम डाउनलोड करने के लिए। तो आज मैं दोस्तों आपको Play Store के कुछ Hidden Settings के बारे में बताऊंगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है दोस्तों, जो आपके Play Store में ही रहता है और बहुत लोगों को ये सेटिंग्स के बारे में पता नहीं होता है। दोस्तों जो मैं आज सेटिंग्स बताने वाला हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है आपके डिवाइस को लेकर। आपका डिवाइस जो दोस्तों आप जो फ़ोन यूज़ कर रहे हो वो ओरिजिनल है या फिर फेक तो नहीं है। आप इसको दोस्तों अपने Play Store की मदद से पहचान सकते हो कि आपका फ़ोन जो है वो ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है। और Play Store की मदद से दोस्तों आप अपने स्टोरेज का प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हो, आपका बैटरी का प्रॉब्लम भी दोस्तों सॉल्व कर सकते हो। और जो मैं आखिरी सेटिंग दोस्तों बताने वाला हूँ पांचवा नंबर सेटिंग का, उसको देखना मत भूलिएगा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं उन्हीं को लेकर दोस्तों पांचवा नंबर का सेटिंग है। अगर आपको भी अपने छोटे बच्चों को सेफ रखना है तो दोस्तों पांचवा नंबर का सेटिंग देखना मत भूलिएगा। अगर आपके बच्चे भी दोस्तों फ़ोन यूज़ करते हैं तो पाँचवा नंबर का सेटिंग सिर्फ उन्हीं के लिए है, छोटे बच्चों के लिए। तो इसके लिए दोस्तों पाँचवा नंबर का सेटिंग देखिएगा ज़रूर। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला नंबर का सेटिंग जो है दोस्तों आपके Play Store में, वो आपको सेफ्टी को लेकर है। आपके भी दोस्तों कभी मन में ये रहता होगा कि आपका जो फ़ोन है वो कहीं हैक तो नहीं है, आपके किसी दोस्त ने आपका फ़ोन लिया हो दो मिनट के लिए और उसी दो मिनट में दोस्तों कोई ऐसा एप्लीकेशन आपके फ़ोन में डाउनलोड कर दिया जिससे आपका दोस्तों प्राइवेसी है वो ख़तरे में है। आपके फ़ोन में दोस्तों जो भी डेटा है, फ़ोटोज़, वीडियोस, जो भी एनीथिंग फाइल है दोस्तों, वो आप, आपका जो दोस्त है जो आपके फ़ोन में एप्लीकेशन, एक हिडन एप्लीकेशन डाउनलोड कर दिया है, वो अपने फ़ोन में देख रहा होगा और आपको दोस्तों पता तक नहीं है। तो इसी को दोस्तों आप अपने Play Store की मदद से रिजॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहीं पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे प्ले प्रोटेक्ट का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से दोस्तों आपको स्कैन वाला ऑप्शन जो है इस पे स्कैन कर देना है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी ऐसा थर्ड पार्टी ऐप होगा जो आपके फ़ोन के लिए हानिकारक है, हार्म है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो Play Store है उस एप्लीकेशन को खोज के आपको यहीं पे सामने दिखा देगा कि आपके फ़ोन के लिए दोस्तों वो एप्लीकेशन जो है वो हानिकारक है। तो आप दोस्तों उसको जल्दी से अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, आपके सेफ्टी के लिए दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। इसको दोस्तों आपको हफ्ते में एक बार ज़रूर स्कैन कर लेना है। ये था दोस्तों पहले नंबर का सेटिंग। अब बात करते हैं दूसरे नंबर के सेटिंग के बारे में कि आपका फ़ोन जब आपने लिया है तो क्या वो ओरिजिनल है या फिर लोकल है। आप इसको दोस्तों अपने Play Store की मदद से पहचान सकते हो। मान लीजिए मेरा ये सैमसंग का फ़ोन है और इसको मुझे चेक करना है कि ये वाकई में सैमसंग का फ़ोन है या नहीं है, तो मैं इस Play Store से दोस्तों चेक कर सकता हूँ। चेक करने के लिए आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहीं पे दोस्तों आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। सेटिंग्स में आपको चले जाना है।
सेटिंग्स में जाने के बाद आपको अबाउट का एक ऑप्शन दिख जाएगा। इस पे जाने के बाद आपको नीचे एक तरफ दोस्तों यहाँ पे दिख जाएगा प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफिकेशन। यहाँ पे दोस्तों मेरा देख लीजिए लिखा हुआ है डिवाइस is certified. इसका मतलब कि मेरा जो फ़ोन है दोस्तों सैमसंग का, ये ओरिजिनल फ़ोन है, ये कोई भी फेक फ़ोन नहीं है, बिल्कुल सैमसंग का ओरिजिनल कंपनी का फ़ोन है। तो आप भी दोस्तों अपने फ़ोन को Play Store की मदद से फ़ोन को चेक कर सकते हो कि आपका फ़ोन जो है वो ओरिजिनल है या फिर लोकल है। अगर मान लीजिए दोस्तों आपका फ़ोन जो लोकल रहेगा तो यहाँ पे दोस्तों जो मेरा लिखा हुआ है डिवाइस is certified, आपका यहाँ पे लिखा रहेगा डिवाइस is not certified. इसका मतलब दोस्तों आपका फ़ोन जो है ओरिजिनल कंपनी का नहीं है। आप दोस्तों शॉप पे जाना जहाँ से आपने फ़ोन लिया है, वहाँ पे ये दोस्तों ऑप्शन आप दिखा देना है कि आपका जो डिवाइस है वो सर्टिफाइड नहीं है, मेरा जो डिवाइस है उसको सर्टिफाइड करके दो। फिर आपको दोस्तों वो डिवाइस आपका जो है वो सर्टिफाइड करके दे देगा। तो आप इस तरह दोस्तों अपने फ़ोन को पहचान सकते हो अपने। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे नंबर सेटिंग के बारे में। तीसरा नंबर का सेटिंग दोस्तों आपके एप्लीकेशन के बारे में है। मान लीजिए दोस्तों आप कोई ऐप डाउनलोड करते हो तो यहाँ पे दोस्तों एक पेंडिंग का ऑप्शन आ जाता है। देख लीजिए यहाँ पे जो पेंडिंग लिखा हुआ है आपका दोस्तों, जब कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हो तो डाउनलोड नहीं होता है, सिर्फ पेंडिंग ही लिखा रहता है। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक सेटिंग अप्लाई करना है, उसको अप्लाई करने के बाद आपका जो पेंडिंग का प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से दोस्तों सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में चले जाइएगा और सेटिंग्स में जाने के बाद ऐप वाले ऑप्शन में चले जाइएगा और दोस्तों आपको यहीं पे अपना Play Store सर्च कर लेना है, जहाँ भी आपका गूगल Play Store होता होगा। यहीं पे दोस्तों गूगल Play Store सर्च कर लेना है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद स्टोरेज वाले ऑप्शन पे चले जाइएगा, क्लियर कैश लिखा हुआ है, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे फिर आपको जो क्लियर डेटा लिखा हुआ है इस पर भी दोस्तों क्लिक करके डिलीट कर देना है। आप जैसे ही दोस्तों डिलीट कर दोगे तो आपका जो Play Store है वो पूरी तरीके से रिफ्रेश हो जाएगा। मैं दोस्तों डिलीट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे में पेंडिंग का प्रॉब्लम नहीं है अभी। अगर आपके में प्रॉब्लम है तो आप क्लियर डेटा दोस्तों कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्लियर डेटा कर दोगे आपका जो Play Store है दोस्तों फिर से रिफ्रेश होकर नया होकर खुल जाएगा और आप फिर कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे तो हंड्रेड परसेंट वो दोस्तों पेंडिंग का जो प्रॉब्लम था वो क्लियर हो जाएगा, वो हट जाएगा, आपका जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों अगले नंबर सेटिंग के बारे में, चौथे नंबर सेटिंग के बारे में। चौथा नंबर का सेटिंग दोस्तों आपके फ़ोन के बैटरी के रिलेटेड में है, आपके फ़ोन के डेटा के बारे में है। अगर आपका फ़ोन का डेटा जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है और आपका फ़ोन का जो बैटरी है वो काफ़ी लंबे समय तक नहीं चलता है, काफ़ी जल्दी ड्रेन हो जाता है, तो ये सेटिंग दोस्तों आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर दीजिए। आपके Play Store में ही ये सेटिंग्स है। अगर इसको अप्लाई आप कर दोगे तो आपका फ़ोन का जो डेटा है और फ़ोन का जो बैटरी है वो काफ़ी कम ख़त्म होगा। तो सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल वाला ऑप्शन पे चले जाना है और यहीं पे दोस्तों आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको नेटवर्क का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पे चले जाना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको दूसरे नंबर पे ही एक ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए ऑटो अपडेट ऐप।
अगर मान लीजिए दोस्तों आपका इस दोनों ऑप्शन पे क्लिक होगा तो आपको यहाँ से हटाकर डू नॉट ऑटो अपडेट पे क्लिक करके डन कर देना है। इससे दोस्तों ये होगा कि आप जब भी अपना नेट ऑन करोगे, आपके फ़ोन में जो दोस्तों बहुत सारे एप्लीकेशन के अपडेट आए रहते हैं वो ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगा। अगर मान लीजिए आप इस दोनों ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आप जब भी वाईफाई या फिर नेट ऑन करोगे तो आपका बैकग्राउंड में दोस्तों जितने भी एप्लीकेशन का अपडेट आया रहेगा वो बारी बारी करके सभी एप्लीकेशन अपडेट होने लगेंगे और आपका जो मोबाइल का डेटा है और बैटरी है वो बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा और आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि मेरा बैटरी और डेटा कहाँ ख़त्म हो गया है। इसके लिए दोस्तों इस सेटिंग्स को ऑफ कर दीजिएगा डू नॉट ऑटो अपडेट पे, तो आपके मोबाइल का जो डेटा है और जो बैटरी है वो दोनों दोस्तों बच जाएगा। अब बात करते हैं पांचवा नंबर सेटिंग के बारे में, जिसको मैंने बताया था कि आपके आपके घर के छोटे बच्चों को लेकर है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो अब उसी के बारे में दोस्तों चलिए बात करते हैं। दोस्तों आपके घर में जो छोटे बच्चे हैं वो भी आपका फ़ोन यूज़ करते होंगे, तो वो क्या करते हैं, जो गेम है वो डाउनलोड करने लगते हैं। और कुछ कुछ गेम दोस्तों इतने ख़तरनाक आते हैं जो आपके बच्चों के लिए सेफ़ नहीं होता है। तो ऐसे गेम को दोस्तों आप अपने Play Store से हटा सकते हो, रिमूव कर सकते हो। वो कैसे करना है दोस्तों, आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे दोस्तों जो फैमिली वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों फिर आपको दूसरे ही नंबर पे दिख जाएगा पेरेंटल कंट्रोल्स, इस पे आपको क्लिक करना है। आपको दोस्तों इसके ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पे दोस्तों ऊपर की तरफ एक आइकन दिखेगा, ये बंद रहेगा, इसको आपको ऑन कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप कोई भी एक पासवर्ड डाल दीजिएगा, जो भी आप पासवर्ड डालना चाहते होगे। फिर से दोस्तों वही पासवर्ड आप डाल दीजिएगा। यहाँ पे डालने के बाद ओके कर दीजिएगा। अब ओके करने के बाद दोस्तों आपका ये जो दो सेटिंग है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिर्फ जो ऐप एंड गेम लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे रेटेड फॉर सेवन प्लस लिखा है इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे अंडरस्टूड कर देना है। यहाँ पे करने के बाद दोस्तों फिर सेव वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। बस दोस्तों आपका यहाँ पे सेटिंग कंप्लीट हो गया है। अब फिर वापस दोस्तों आपका जो Play Store है वो रिफ्रेश हो जाएगा। और मान लीजिए आप कोई भी एक गेम सर्च करो, मैं फ्री फायर सर्च करता हूँ। अब दोस्तों जैसे ही आप फ्री फायर सर्च करोगे तो यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए जो फ्री फायर है ये सर्च में नहीं आएगा। और भी दोस्तों जो बहुत डेंजरस गेम होते हैं जो आपके बच्चों के लिए हानिकारक होते हैं, यहाँ पे दोस्तों वो सब एप्लीकेशन जो है गेम है वो नहीं आएगा। तो आपके जो घर में जो बच्चे हैं दोस्तों वो भी पूरी तरीके से सेफ रहेंगे। तो इस सेटिंग को दोस्तों आप ज़रूर अपने फ़ोन में Play Store में अप्लाई कर देना। तो यही था दोस्तों वो पांच HiddenSetting जिसको आपको जानना बेहद ही ज़रूरी था Play Store के बारे में। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर दोस्तों लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। धन्यवाद।